बनाने के लिए मैंने एक पैन गरम करने रखा है और उसमें हम ऐड करेंगे 2 बड़े चम्मच तेल। तेल अच्छा गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे 8 से 10 मेथी के दाने। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटी हुई, मिक्स करेंगे। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे 4 से 5 कली लहसुन की और 1/4 इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने क्रश कर लिया है वो ऐड कर देंगे। और अब हम प्याज को सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो ये देखिए प्याज सॉफ्ट हो गई है, अदरक लहसुन भी अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ, साथ में एक हरी मिर्च कटी हुई और 8 से 10 कड़ी पत्ता। मिक्स करेंगे और 1 मिनट के लिए हम फिर से भून लेंगे ताकि टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये 1 से 1.5 मिनट तक मैंने भून लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले, जिसमें नमक लेंगे स्वाद अनुसार, 1 टीस्पून धनिया ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर। सभी मसाले ऐड कर देंगे और मिक्स कर लेंगे। और साथ में ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, मिक्स करेंगे। और अब हम इसे तेल छूटने तक भून लेंगे ताकि प्याज और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए और मसाला भी अच्छे से भुन जाए। तो ये देखिए तेल छूटने लगा है, इतना मसाला हमें भून लेना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पर मैं 1 गिलास जितना पानी ऐड करूँगी, मिक्स करेंगे। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे इमली का पल्प। तो यहाँ पर देखिए मैंने 4 से 5 टुकड़े लिए थे इमली के, जिसे मैंने 2 टेबलस्पून पानी में भिगो कर रखा हुआ था। 10 से 15 मिनट पहले से भिगो कर रखें ताकि इमली सॉफ्ट हो जाएगी तो पल्प आसानी से निकल जाएगा। तो देखिए इमली का पूरा पानी मैंने डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह से हम इसमें उबाल आने देंगे। यहाँ पर मैंने टोटल 1 गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर मुझे पानी थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने पहले आधा ग्लास ऐड किया था और बाद में आधा ग्लास। अब हम इसमें हाई फ्लेम पर उबाल आने देंगे अच्छी तरह से।
लगभग 1 से 1.5 मिनट पका लेंगे हम पानी को हाई फ्लेम पर। और ये देखिए मैंने एकरू fish curry ली है जिसे अच्छे से साफ़ करके वॉश कर लिया है। अब हम इसे ग्रेवी में ऐड कर देंगे, मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे फिर से थोड़े से कड़ी पत्ता, जिससे इसका टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा आएगा। साथ में ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून गरम मसाला पाउडर और कटा हुआ हरा धनिया। मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे पकने देंगे 3 से 4 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर। और ये 3 से 4 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर मैंने पका लिया है। और ये देखिए हमारी masala fish curry बनकर तैयार है। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद करेंगे और गर्मा गर्म इसे सर्व कर लेंगे। आप इसे सर्व कीजिए चावल की रोटी के साथ, चपाती के साथ और प्लेन राइस के साथ। और साथ में आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching, have a good day.